Hello friends, welcome back my channel. आज मैं बनाने वाली साबूदाने के बड़े उपवासबालोंकेलिए। इसके लिए साबूदाना 500 ग्राम लेना है और साबूदाना को एक बाउल में डालना है, उसमें टू कप पानी ऐड करना है। फिर इस बाउल में जो हमने साबूदाना डाला उसको 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। देखिए फ्रेंड्स, आ, सारा पानी ऑब्जर्व हो रहा है। एक्सेस जो पानी है वो हम छन्नी की मदद से निकाल देंगे और 2-3 घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे। फिर मूंगफली लेंगे 100 ग्राम, आलू बॉयल लेना 4 से 5, ग्रीन चिली हरी मिर्ची 2, धनिया थोड़ा सा, सेंधा नमक 3 टीस्पून, पीनट लेना है, पीनट को रोस्ट करना है 5 मिनट के लिए। अब देखिए फ्रेंड, कलर चेंज हो रहा है ना। अब इसे मिक्सी के जार में पीस लेना है। फिर जो सारी सामग्री हमने ली थी, जैसे आलू, मिर्ची, पीनट और साबूदाना, सारा मिक्स करना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है प्रॉपरली। और फिर इसका एक डो तैयार करना है, जैसे हम आटा गूंथते हैं ना फ्रेंड्स, वैसे ही तैयार करना है। देखिए, और लास्ट में धनिया पत्ती डालना है। धनिया पत्ती डालने के बाद एक टिक्की तैयार करना है। जो टिक्की बनेगी उसको डीप फ्राई करना है। बहुत सारा तेल लेना, उसमें डीप फ्राई करना है। और ये देखिए, देखिए फ्रेंड, ये गोल्डन होते जा रहा है, सुनहरा होते जा रहा है, मतलब जैसे बनती जा रही है हमारी साबूदाने की टिक्की। ये बड़ा हो तैयार हो रहा है, क्रिस्पी, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, बच्चों को बहुत पसंद है। और देखिए फ्रेंड, देखते ही खाने का मन होने लगा ना, फट से बनाइएगा और लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.